नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel sk agriculture में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गेहूं की पैदावार, गेहूं की बम्पर पैदावार हम क्यों नहीं ले पाते, वो कौन सा एक मुख्य कारण है जिसकी वजह से हमारी गेहूं की फसल हमें अपना बम्पर उत्पादन नहीं दे पाती है। तो आज की इस वीडियो में ना इसी के ऊपर हम बात करेंगे। मैं किस तरीके से गेहूं की खेती कर रहा हूं, मेरे पीछे आप ये पूरा का पूरा मेरा खेत है गेहूं का, आप देख सकते हैं। इसमें मैंने क्या-क्या डाला है, क्या-क्या किया है और वो कौन सा मुख्य कारण है जिसकी वजह से गेहूं का बम्पर उत्पादन नहीं मिल पाता है, वो कौन सी गलती है जो हम कर देते हैं। तो आज की इस वीडियो को ना पूरा देखना। चैनल पर नए आए हो तो नीचे लाल अक्षरों में सब्सक्राइब का बटन मिलेगा, तो क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आगे भी आपको खेती से जुड़ी हुई वीडियो देखने को मिलती रहे। इस वीडियो को लाइक करके अधिक से अधिक शेयर जरूर करिएगा। तो किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में ना हम जानेंगे कि गेहूं का बम्पर उत्पादन हमें क्यों नहीं मिल पाता है, वो कौन सा कारण है जिसकी वजह से हमारी गेहूं की फसल उत्पादन में पीछे रह जाती है। तो आइए इस वीडियो को यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि गेहूं का उत्पादन बढ़ाने के लिए हमें कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना होता है।
किसान भाइयों शुरू करते हैं।
तो यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको अपने ही गेहूं बता देता हूँ। ये मेरे जो गेहूँ आप देख रहे हैं इस वक्त, इनमें अभी मैं पानी लगा रहा हूँ, खेत के बीच में ही खड़ा हूँ। और कल मैंने जो वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपको बताया था कि गेहूँ में जो है किस समय पर पानी लगाना बहुत ज़रूरी है। तो मैं अपने गेहूँ को बालियाँ निकलने के बाद जब दाना भराव का ये टाइम चल रहा है, इस टाइम पर अपने गेहूँ को जो है पानी लगा रहा हूँ। और ये जो वेराइटी आप देख रहे हैं यह है श्री राम, ठीक है, श्री राम कंपनी के ये गेहूँ हैं। और मैंने इस साल, जैसा मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी आपको बताया है कि बहुत सारी वेराइटियाँ लगा रखी है, श्री राम लगा रखी है, पूसा अनमोल लगा रखी है, पूसा तेजस लगा रखी है और ए-, एक अदर वेराइटी भी लगा रखी है जो लंबी लंबी बालियाँ आती हैं उनके एक मतलब एक बेत बेत के जितनी लंबी बालियाँ आती हैं वो वाली वेराइटी भी मैंने लगा रखी है। शक्तिवर्धक कंपनी का नाम है, ठीक है ना। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि गेहूँ की पैदावार हम कैसे बढ़ा सकते हैं। देखिए किसान भाइयों, जब भी हम गेहूँ की खेती करते हैं तो हम सब कुछ उसके अंदर डाल देते हैं। जैसे गेहूं की बोनी के टाइम पर हम एन पी के डाल देते हैं जिससे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश की पूर्ति हो जाती है। उसके बाद हम जब दूसरा और तीसरा पानी लगाते हैं तो उसके अंदर जो है हम यूरिया डाल देते हैं। और उसके अलावा भी अगर हमें किसी भी प्रकार की कोई तकलीफ, कोई दिक्कत हमारी फसल में दिखाई देती है तो हम उन्नीस उन्नीस का स्प्रे कर देते हैं, जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर देते हैं, सब कुछ करते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी हम देखते हैं कि हमारी गेहूँ की पैदावार उतनी नहीं दे पाती है जितनी हम उससे आशा करते हैं। और हम कहीं-कहीं पर हमको पढ़ने को मिलता है, हम देखते हैं कि, अ, बहुत सारे किसान जो हैं गेहूं की बहुत बढ़िया बम्पर उत्पादन गेहूं का लेते हैं, तो वो किस कारण से लेते हैं, वो कौन सा राज है ऐसा जिसकी वजह से गेहूं का बम्पर उत्पादन उनको मिलता है और हमें नहीं मिल पाता है। तो देखिए किसान भाइयों, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि आपकी ज़मीन में जीवांश कार्बन की मात्रा होना आवश्यक है। अगर आपकी ज़मीन में एक परसेंट जीवांश कार्बन की मात्रा अगर मौजूद है तो आपको गेहूँ का बम्पर उत्पादन लेने से कोई नहीं रोक सकता। और अगर आपने अपनी ज़मीन में जीवांश कार्बन की मात्रा एक परसेंट से बढ़ाकर डेढ़ परसेंट तक कर दी तो आपको फिर यूरिया की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वैसे ही आपकी गेहूँ आपको बम्पर उत्पादन देगी। देखिए, जीवांश कार्बन की मात्रा कैसे बढ़ाई जा सकती है? जीवांश कार्बन की मात्रा हरी खाद से बढ़ाई जा सकती है, गोबर की खाद से बढ़ाई जा सकती है। दूसरा एक मेन पॉइंट वो ये भी होता है कि हर साल एक ही खेत में गेहूँ की खेती आपको नहीं करनी है, ठीक है ना। दो साल छोड़कर आपको तीसरे साल वापस गेहूँ लगाने तो आपको और ज़्यादा बढ़िया उत्पादन मिलेगा। और अगर आप दो साल नहीं छोड़ सकते तो एक साल तो आपको छोड़ना ही है, उसके अंदर दूसरी फसल की बुआई करनी है, जिससे कहते हैं ना फसल चक्रण, फसल चक्र अपनाना, यानी कि खेत के अंदर अलग अलग फसलों की बुआई करना। अगर हम दो तीन साल तक एक ही फसल की बुआई यानी कि गेहूँ की बुआई अपने खेत में करते रहते हैं तो उससे भी जो है हमारी पैदावार में कटौती हो जाती है। दूसरा, जैसा मैंने आपको बताया कि खेत के अंदर जीवांश कार्बन की मात्रा को बढ़ाना। देखिए, फसल को एनपीके की ही ज़रूरत नहीं पड़ती है, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास के अलावा भी बहुत सारे सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं। वो अगर सब पोषक तत्व आपकी फसल को मिल रहे हैं तभी तो आपकी गेहूँ की फसल आपको बम्पर उत्पादन देगी। अगर मैं अपनी बात करूँ, इस खेत में अगर मैं आपको बताऊँ ना, तो हर तीन साल में मैं इसमें गोबर की सड़ी हुई खाद डालता हूँ। ये मेरा खेत है, यहाँ से ऊपर की तरफ वहाँ तक है। ऊपर मैंने जैविक गेहूँ भी लगा रखे, उसके बारे में भी मैंने वीडियो बनाई थी। और ये जो गेहूँ है ना, ये खेत है, इसके अंदर मैं हर तीन साल में एक बार गोबर की खाद डाल देता हूँ। और हर साल मैं इस खेत के अंदर गेहूँ की बोनी नहीं करता हूँ। दो साल पहले मैंने गेहूँ लगाए थे, इस साल तीसरा साल है और फिर मैंने इसमें गेहूँ लगाए हैं। तो फसल चक्र भी हो रहा है, गोबर की खाद भी डल रही है, जिसके अंदर ज़मीन के अंदर केंचुआ भी मौजूद है, ह्यूमिक एसिड भी मौजूद है और सूक्ष्म पोषक तत्वों की भी पूर्ति हो रही है। तो यहाँ पर जो आप ये गेहूँ देख रहे हैं, इन गेहूँ से मुझे काफ़ी बढ़िया उत्पादन मिलेगा। मुझे मेरा जहाँ तक अनुमान है, मैं काफ़ी बढ़िया उत्पादन इनसे लूँगा और मैं आपको वीडियो बनाकर भी बता दूँगा, ठीक है ना। जिस टाइम पर मैं इन गेहूँ को निकालूंगा, आप ये निशान याद रखिए, ये चारों तरफ मैंने फेंसिंग कर रखी है। इसी खेत में आकर मैं वीडियो बनाऊंगा, ये फेंसिंग आपको उस टाइम पर भी दिख जाएगी, यही गेहूं रहेंगे। यहाँ पर मैं वीडियो बनाकर आपको बताऊंगा कि कितना उत्पादन मुझे इन गेहूं का मिला है। तो मुझे जहाँ तक याद है काफ़ी बढ़िया उत्पादन इनसे मिलेगा। तो मेरा वीडियो बनाने का और कहने का मकसद एक ही है कि हम गेहूं का उत्पादन तब तक बढ़ा नहीं पाएंगे जब तक हम अपने गेहूं के खेत में, जिस खेत में हम गेहूं लगाने वाले हैं, उस खेत में कार्बन की मात्रा को नहीं बढ़ाएंगे। और जो सूक्ष्म पोषक तत्व है और इसके अलावा जो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास है, उनकी बराबर मात्रा अपनी फसल को नहीं देंगे, तब तक हम अपने गेहूं का उत्पादन नहीं बढ़ा पाएंगे। तो इस साल तो हमने बोनी कर दी है, बालियां निकल रही हैं, अब तो हम कार्बन वगैरह डाल भी नहीं सकते ज़मीन में, गोबर की खाद वगैरह। लेकिन इस साल अगर किसान भाइयों आपकी अगर पैदावार कम निकलती है तो अगले साल आपको याद रखना है कि जब भी गेहूं की बोवनी खेत में करने जा रहे हो और उसके उस खेत के अंदर आपने पिछले दो तीन सालों से ना तो कोई हरी खाद लगाई है, ना उसमें गोबर की खाद डाली है, तो गोबर की खाद आपको जो है लगभग डेढ़ सौ क्विंटल दो सौ क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से गोबर की खाद पहले डालना है खेत में तैयारी के समय। उसके बाद ही उस खेत के अंदर आपको गेहूं लगाने हैं और बोवनी के टाइम पर एनपीके डालना है बारह बत्तीस सोलह, जिससे नाइट्रोजन फास्फोरस पोटास तीनों मिलेंगे। और फिर आप गेहूं को लगाइए और पानी लगाइए, फिर आप देखिए कि गेहूं की पैदावार आपको कैसी मिलती है। तो उम्मीद करता हूं किसान भाइयों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।